Greenland ये 2020 की एक अमेरिकन डिजास्टर फिल्म है, directed by Ric Roman Waugh and written by Chris Sparling. इस मूवी में हम देखते हैं Gerard Butler, Morena Baccarin, Roger Dale Floyd, Scott Glenn को। ये मूवी हमें कहानी बताती है जॉन, उसकी वाइफ एलिसन एंड उन दोनों का छोटा सा बेटा नेथन की। अब इस फैमिली की सर्वाइवल की कहानी है ये। एक प्लैनेट डिस्ट्रॉइंग कॉमेट अर्थ की तरफ आ रहा है। अब इस सिचुएशन में किस तरह से ये फैमिली सर्वाइव करती है, ये उसी की कहानी है। मैं जब इस मूवी को फर्स्ट टाइम देखने जा रही थी तब मुझे ऐसा लगा था दैट ये एक बहुत ही एंटरटेनिंग मूवी होगा, बहुत ही फन मूवी होगा एंड विजुअल से भरपूर होगा, बट ऐसा नहीं है, बल्कि इस मूवी में कैरेक्टर्स को ज़्यादा इम्पोर्टेंट दिखाया गया है एंड इसी वजह से ये मूवी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। अब देखिए, इस चीज़ को मैं एक्सपेक्ट तो नहीं कर रही थी, बट मेरा जो एक्सपेक्टेशंस था उससे बेहतर मुझे कुछ देखने का मौका मिला, तो मैं बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस हुई हूँ। अब देखिए, ये मूवी इमोशनली स्ट्रॉन्ग है एंड कुछ सीन्स पर मैं इमोशनल हो गई थी। इस सर्वाइवल की जर्नी पर एक जो टेंशन क्रिएट रहता है हमेशा, जिस वजह से ये मूवी देखने में और भी ज़्यादा एक्साइटिंग होने लगता है। आई I mean mean, इस फैमिली को जिस तरह से हमारे सामने प्रेजेंट किया गया है इस मूवी में, जिस वजह से ऐसा लगता है दैट इस फैमिली के साथ ही हम हैं, बहुत ही अच्छे से दिखाया गया है इस फैमिली को। ऑफ कोर्स ओवरऑल पूरे मूवी में ऐसा लगता है दैट कुछ चीज़ों को रिपीट किया जा रहा है, बट आप लोग अगर पूरे मूवी को देखोगे तो फिर आप लोगों को पसंद आएगा ये मूवी। बट कुछ चीज़ों को रिपीट अगर नहीं किया जाता तो फिर I think ये मूवी थोड़ा सा और बेटर हो सकता था। और भी वीक पॉइंट्स की बात करें तो ये मूवी धीरे धीरे आगे बढ़ता है तो प्रेडिक्टेबल हो जाता है। आई I mean mean, खासकर इसका एंडिंग मुझे कुछ नया, कुछ डिफरेंट देखना था। आप लोग अगर हॉलीवुड की डिज़ास्टर मूवीज़ पहले देख चुके हो तो ऐसी एंडिंग आप लोग देख चुके हो, तो एंडिंग ने मुझे इम्प्रेस नहीं किया। तो उस चीज़ को अगर थोड़ा सा कुछ डिफरेंट दिखाया जाता तो फिर मूवी और ज़्यादा अच्छा लगता मुझे, मूवी और ज़्यादा बेटर हो सकता था, बट ऐसा नहीं हुआ। परफॉर्मेंसेस की बात करें तो Gerard Butler और Morena Baccarin ने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, बहुत ही रियलिस्टिक परफॉर्मेंस दी है दोनों ने। साथ ही साथ रॉजर डेल फ्लॉयड ने भी अपने रोल को बहुत ही अच्छे से प्ले किया है। स्कॉट ग्लेन का एक छोटा सा रोल है एंड उन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है एंड उनका कैरेक्टर जो है वो कैरेक्टर मुझे पसंद आया। बहुत ही कम टाइम के लिए वो थे, बट उस कैरेक्टर को जिस तरह से दिखाया गया है मुझे वो कैरेक्टर पसंद आया। अब देखिए, डिज़ास्टर फिल्म है तो फिर डिज़ास्टर सीन्स तो होना है, बट इस मूवी में ज़्यादा डिज़ास्टर सीन्स नहीं है।
आप लोग अगर ये समझकर इस मूवी को देख रहे हो दैट डिज़ास्टर मूवी है, फर्स्ट टू लास्ट आप लोगों को डिज़ास्टर सीन्स देखने को मिलेगा, बट ऐसा नहीं है, आप लोग डिसअपॉइंट होगे। इस मूवी में कैरेक्टर्स पर ज़्यादा फोकस किया गया है, बट इस मूवी में बीच-बीच में जो डिज़ास्टर सीन्स दिखाया गया है एंड लास्ट में शुरू से थोड़ा सा ज़्यादा डिज़ास्टर सीन देखने को मिलता है, वो सीन्स मुझे पसंद आया। ऑफ कोर्स मैं आप लोगों को रेकमेंड करती हूँ ये मूवी। अब देखिए, ये मूवी अगर आप देखोगे तो ऐसा नहीं है दैट कुछ आउटस्टैंडिंग आप लोग देख लोगे, बहुत ही अमेजिंग कुछ फीलिंग मिलेगा आप लोगों को, ऐसा नहीं है। बट मैं एक चीज़ कह सकती हूँ दैट आप लोग अगर इस मूवी को देखोगे तो आप लोग डिसअपॉइंट नहीं होगे, आप लोगों का टाइम वेस्ट नहीं होगा, तो फिर आप लोग इस मूवी को देख सकते हो। आप लोगों ने अगर इस मूवी को देख ली है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताओ आप लोग इस मूवी के बारे में क्या सोचते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो। Thank you so much for watching. This is Juhi, मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो पे।